Welcome दोस्तों, मेरे चैनल MecH TecH Suman में आज हम डिस्कस करेंगे एक centre lathe में कौन कौन से पार्ट होते हैं और उसका फंक्शन क्या होता है, वो डिटेल्स में हम आज देखेंगे। तो चलते हैं आज के लर्निंग पे। एक centre lathe क्या काम करता है? इस centre lathe कोई सिलेंडर जॉब में ऑपरेशन करता है। तो centre lathe का काम होता है सिलेंडर जॉब में ऑपरेशन करना। तो इनका मेन कंपोनेंट कौन कौन है देखते हैं। एक centre lathe में मेनली 3 कंपोनेंट्स होते हैं। क्या क्या? एक होता है हेडस्टॉक, ये जो है इसका नाम है हेडस्टॉक। ये जो है इसका नाम है कैरिएज। ये जो है इसका नाम है टेल स्टॉक। ये मेन 3 कंपोनेंट होते हैं जिसका फंक्शन मेन फंक्शन रहता है एक centre lathe में। तो देखते हैं डिटेल्स में। पहले आता है हेडस्टॉक। हेडस्टॉक क्या काम करता है? हेडस्टॉक जॉब को रोटेशन देता है, जॉब को होल्ड करता है, ठीक है। तो हेडस्टॉक को डिटेल्स में देखते हैं। हेडस्टॉक में एक क्या होता है, चाक होता है। चाक क्या करता है? चाक जॉब को होल्ड करता है। चाक तो मेनली 2 टाइप्स का लगा रहता है, लेकिन इसका और भी चाक होते हैं। तो मेनली 2 टाइप्स हुआ क्या क्या, 3 जॉ और 4 जॉ। 3 जॉ क्या है? यूनिवर्सल, मतलब कि हम की को घुमा के इसका जो 3 जॉ है उसे एडजस्ट कर सकते हैं। और 4 जॉ में क्या होता है, हमें अलग अलग से 4 जॉ को एडजस्ट कर सकते हैं। तो 4 जॉ को अलग अलग से एडजस्ट करना पड़ता है, लेकिन 3 जॉ में एक ही बार में 3 जॉ एडजस्ट हो जाता है। तो ये जो चाक है, इस चाक को हमें घुमाना पड़ेगा, तभी जब रोटेट होंगे तभी उस पर ऑपरेशन होंगे। तो ये चाक जब को होल्ड किया, अब इसे घुमाना है। ये घूमेगा कैसे? ये घूमेगा, ये जो मेन पुली है, मेन ड्राइविंग पुली, ये लगा रहता है यहाँ चाक के साथ। तो यहाँ पे जो मेन पुली है वो कनेक्ट होता है एक मोटर से।
भी बेल्ट के माध्यम से। तो मोटर जब रोटेट करेगा, बेल्ट से पावर ट्रांसमिट होगा कहाँ पर? ये जो मेन पुली है, मेन ड्राइविंग पुली, यहाँ पर पावर ट्रांसमिट होगा। जब ये घूमेगा तो क्या होगा, ये घूमने से ये जो हेडस्टॉक है ये घूमेगा, लेकिन इन दोनों के बीच में थोड़ा गियर रहता है। ये गियर क्या करता है, ये गियर इसको डिफरेंट टाइप्स का स्पीड रेशियो देता है जब जब हमें रिक्वायर है। हमें कभी कभी 300 का स्पीड चाहता है, कभी कभी 1000 का, तो इसे एडजस्ट करने में गियर को चेंज करना पड़ता है। तो गियर को चेंज करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पे दिया जाता है लीवर, जो क्या करता है, इसे हम अगर आगे पीछे या इसका अकॉर्डिंग टू the direction अगर हम घुमाते हैं तो गियर एक गियर से दूसरी गियर एडजस्ट होता है, एंगेज होता है और डिसएंगेज होता है। यहाँ से हम different types of speed gain कर सकते हैं। अगर हम माइल्ड स्टील को ऑपरेशन कर रहे हैं तो माइल्ड स्टील का स्पीड अलग, अगर कोई बीटल मटेरियल का यानी कि कास्ट आयरन का अगर हम ऑपरेशन करते हैं तो उसका स्पीड अलग। तो ऐसे डिफरेंट स्पीड अचीव करने के लिए यहाँ पे गियर लगा होता है और गियर को एंगेज और डिसएंगेज करने के लिए यहाँ पे कुछ लीवर दिया जाता है। तो ये तो गया हेडस्टॉक का काम। अब आते हैं कैरिएज में। कैरिएज क्या करता है, कैरिएज ये जो है यह इसको बोला जाता है बेड, ठीक है। इस बेड में ये आगे और पीछे फॉरवर्ड और रिवर्स घूमता है, एक बार हेडस्टॉक की तरफ और एक बार टेल स्टॉक की तरफ। हम जिस तरफ चाहे इसे घुमाकर ले जा सकते हैं। कैसे ले जाएंगे उन्हें देखना पड़ेंगे। तो यहाँ पे कुछ व्हील होते हैं, जैसे कि ये बड़ा व्हील, इसका नाम होता है हैंड ट्रैवर्सिंग व्हील। ये क्या करता है, इसे आगे और पीछे ले जाता है। अगर हम इसे इस तरफ घुमाया एंटी क्लॉकवाइज तो ये आगे जाएगा, अगर क्लॉकवाइज घुमाया तो ये पीछे जाएगा और वाइस वर्सा, जैसे लेद में होता है। तो ये गया इसका काम, आगे और पीछे ले जाना।
यहाँ पे लगा होता है टूल, इसे बोला जाता है टूल पोस्ट। हम टूल को कैसे लगाते हैं, कैसे खोलते हैं, उसका काम करता है ये जो यहाँ पे जो बोल्ट लगा रहता है। इस बोल्ट को हम एडजस्टेबल रेंज से खोल के और टाइट करके हम एक टूल को यहाँ लगा सकते हैं। तो टूल तो आगे पीछे मूव कर सकता है ये हैंड ट्रेवर्सिंग व्हील के माध्यम से, लेकिन अगर सामने ये इस तरफ और इस तरफ मूव करने के लिए हमें क्या करने पड़ेगा, इस तरह मूव करने के लिए हमें ये जो क्रॉस स्लाइड हैंड व्हील है इसे घुमाना पड़ेगा। तो इसे घुमाने से ये जो टूल है वो इस तरफ और इस तरफ जा सकते हैं, यानी कि बेड के क्रॉस से जाएगा, इसीलिए इसका नाम है क्रॉस स्लाइड हैंड व्हील। हम जब फेसिंग करते हैं तो ज़्यादातर इसका यूज़ करते हैं। तो टूल को आगे पीछे ले जाना हुआ। अगर आप हैंड व्हील ये हैंड ट्रेवर्सिंग व्हील को घुमाते हैं तो कैरिएज इधर और इधर जाता है। अगर इसे घुमाते हैं तो कैरिएज एक फिक्स्ड पोजीशन में रहता है, लेकिन टूल जो है वो इधर और इधर आ जा सकते हैं। यहाँ पे एक और व्हील है जिसे घुमाने से सिर्फ टूल आगे और पीछे जाता है। ये ज़्यादातर टेपर टर्निंग में यूज़ होता है। यहाँ पे दिया गया है दो रॉड, एक है फीड रॉड और एक है लीड स्क्रू। फीड रॉड में कोई थ्रेड नहीं होता है, सिर्फ एक की होता है, थ्रू आउट इट्स लेंथ एक की होता है, ठीक है। और यहाँ पे थ्रेड काटा हुआ होता है, यह है लीड स्क्रू। तो ये इन दोनों का काम क्या है? इन दोनों का काम है ये जो कैरिएज है इसे मैनुअली नहीं ऑटोमेटिकली ऑपरेट करना, यानी कि अगर ऑपरेटर चाहे कि कैरिएज को ऑटोमेटिकली फीड देना, ठीक है। यहाँ से स्पीड आएगा, स्पीड आके क्या करेगा, मूवमेंट करेगा कैरिएज का, इन दोनों को घुमा के। जब इन दोनों घूमेगा तो यहाँ पे कुछ फंक्शन है जिसके माध्यम से कैरिएज आगे और पीछे जाएगा ऑटोमेटिकली। तो लीड स्क्रू का हम इस्तेमाल करते हैं जब हमें थ्रेड काटने हो, तब फीड रॉड का हम कभी कभी यूज़ करते हैं। यहाँ पे एक हाफ नट होता है जिसे इस लीड स्क्रू के ऊपर एडजस्ट करते हैं। तो ये होता है फिट एंगेज और डिसएंगेज करने वाले लीवर। यहाँ पे दो फीड बॉक्स होता है, ये क्या करता है, ये जो कैरिएज है ये कितने स्पीड से आगे जाएंगे और कितने स्पीड से पीछे आएंगे, ये इसका काम होता है वो सेट कर देना।
और यह होता है टेल स्टॉक। टेल स्टॉक का क्या काम है? टेल स्टॉक जॉब को एक अलग से सपोर्ट करते हैं, ठीक है। जॉब को तो होल्ड कौन करता है? होल्ड करता है हेड स्टॉक, और उसको एक्स्ट्रा एक सपोर्ट दिया जाता है टेल स्टॉक के माध्यम से। टेल स्टॉक उसे वाइब्रेशन और ऑस्किलेटिंग का जो चांसेस होता है उसे रिमूव कर देता है। टेल स्टॉक में ये व्हील है, इस व्हील को हम घुमा के ये जो रैम है इसे आगे और पीछे ले जा सकते हैं। इसको बोला जाता है डेड सेंटर, ठीक है। हम यहाँ ये रैम की जगह ड्रिल को लगा सकते हैं, ड्रिल स्लिप के माध्यम से, रिमिंग टूल को लगा सकते हैं। उसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, कोई जॉब में ड्रिल रिम ये सब कर सकते हैं। यहाँ पे लगा होता है एक क्लैंप। ये क्लैंप क्या करता है, जब हम पूरा का टेल स्टॉक हम यहाँ ले आए और हमें टेल स्टॉक को लॉक करना पड़े तो एक क्लैंप से हम इसे लॉक कर सकते हैं। लॉक करने से क्या होगा, ये टेल स्टॉक आगे और पीछे जाना बंद कर देगा, ठीक है। तो टेल स्टॉक और कैरिएज ये बेड के ऊपर से आगे पीछे मूव कर सकते हैं, लेकिन हेड स्टॉक फिक्स्ड है, ठीक है। और यहाँ पे लगा रहता है एक बेड, बेड को दो सपोर्ट दिया जाता है। और कभी कभी यहाँ पे एक कूलेंट का सप्लाई रहता है, एक लाइट का बंदोबस्त किया जाता है यहाँ। तो ये गया एक centre lathe का डिस्क्रिप्शन। इसका और भी कुछ मैकेनिज्म है, कुछ कुछ फंक्शन है, क्या क्या ऑपरेशन करता है, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो जल्दी से एक लाइक they दीजिए। अगर कुछ समस्या या प्रॉब्लम आपको फेस करने को पड़ता है तो कमेंट में ज़रूर बता दीजिए, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल MecH TecH Suman को, और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उसे भी लर्निंग करना पड़े।